जय हिंद अग्निवीर फौजियों, 18 अप्रैल का थर्ड शिफ्ट का पेपर हो चुका है और आ चुके हैं आपके बीच 18 अप्रैल के Shift-3 के आर्मी पेपर में आए हुए सवालों को लेकर। 18 अप्रैल आर्मी परीक्षा Original Paper बनाएंगे, जिसमें हम लोग Shift-3 में आए हुए सारे सवालों को करेंगे। जो भी सवाल देखो आपका Shift-3 में पूछा गया है। देखो कल से देखने को मिल रहा है एक चीज़ कि थर्ड शिफ्ट में जो है थोड़े से हार्ड सवाल आ रहे हैं, थोड़े से मुश्किल सवाल जो है देखो थर्ड शिफ्ट में पूछा जा रहा है। तो आप सबको जिनका भी खास करके थर्ड शिफ्ट में पेपर होगा उनको थोड़ा सा तैयार रहना होगा, क्योंकि थर्ड शिफ्ट में लगातार दो दिन से ये देखा जा रहा है पेपर थोड़ा सा टफ आ रहा है। तो चलिए जल्दी से सारे लोग एक एक बार क्लास को शेयर करिएगा, सभी लोगों को लाइक कर लेनी है, जिन्होंने भी अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लेंगे। आज शाम 7 बजे याद रखना है, जस्ट अभी 1 से 1.5 घंटे के बाद हम लोग अभी तीनों शिफ्ट का पेपर का क्वेश्चन करेंगे, शिफ्ट 1 का, शिफ्ट 2 का और Shift-3 का, तीनों शिफ्ट का पेपर का क्वेश्चन जो है हम लोग बनाने वाले हैं आज शाम 7 बजे। तो सभी लोगों को शाम 7 बजे जरूर जुड़ना है। शाम 7 बजे हम लोग शिफ्ट 1, शिफ्ट 2 और Shift-3 तीनों शिफ्ट के पेपर को करेंगे। तो चलिए शुरू करने वाले हैं आपके थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चंस को देखने के लिए, देखेंगे बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 जो है यह देखो यहाँ पर आपको मिला हुआ है, सवाल दिया गया है देखो कि हड़प्पा सभ्यता का शहर राखीगढ़ कहाँ स्थित है। Where is the city of Harappan civilization Rakhigarhi located? Haryana में है, पंजाब में है, राजस्थान में है या फिर गुजरात में है। मैंने आप सबको पहले ही बोला है कि हड़प्पा सभ्यता वाला सवाल आना ही आना है, हड़प्पा सभ्यता से सवाल आएगा ही आएगा। और देखो पूछा जा रहा है कंटिन्यू हड़प्पा सभ्यता से जुड़ा हुआ सवाल यहाँ पर एक और आपको देखने को मिल गया है। हड़प्पा सभ्यता का शहर राखीगढ़ कहाँ पर है? तो यह देखो हरियाणा में है, ठीक है, याद रखेंगे ऑप्शन ए हरियाणा होगा। चलो अगला सवाल पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? Who is the governor of Arunachal Pradesh? Arunachal Pradesh के राज्यपाल गवर्नर कौन है? जल्दी से सब लोग जवाब दीजिएगा और बताइएगा सही जवाब क्या होगा, सही आंसर क्या होगा। एक चीज ये देखो, राज्यपाल मुख्यमंत्री ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राज्यपाल का सेक्शन हो या फिर मुख्यमंत्री वाला सेक्शन हो, ये सबको पढ़ लेना है। राज्यपाल और मुख्यमंत्री से सवाल आ रहा है और ये दोनों राज्यपाल और मुख्यमंत्री का जो क्लास है हम लोग कल सुबह 9 बजे करेंगे, तो तैयार हो जाएंगे सभी। कल सुबह 9 बजे जो है हम लोग देखने वाले हैं राज्यपाल और मुख्यमंत्रियों के नाम, ये सब कल सुबह 9 बजे जो है हम लोग कर लेंगे। और जिनका भी पेपर कल सुबह में है वो खुद से पढ़ लीजिएगा, बाकी जिनका बाद में है शिफ्ट 1 के बाद में कल, उनके लिए तो कल सुबह 9 बजे क्लास आ ही जाएगी राज्यपाल और मुख्यमंत्री वाली, तो कल सबको देख लेनी है। अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो ये हैं देखो कैवल्य त्रिविक्रम पार्निक, ठीक है, ध्यान रखनी है, ऑप्शन सी यहाँ पे सही होगा। चलो जी अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल आपसे देखो पूछा गया है यहाँ पे कि वायु क्या है, what is air. पूछा गया है कि जो वायु है, जो हवा होती है, यह क्या होती है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे और सबको बताएंगे वायु क्या है, एयर क्या है। इस सवाल का सही जवाब क्या होगा, जल्दी से आंसर करना है और सभी लोगों को जो है यहाँ पर बताना है।
वायु क्या है, हवा क्या है? तो याद रखेंगे जो वायु है, जो हवा है, यह देखो एक प्रकार का मिश्रण है, ये जो है देखो एक प्रकार का मिक्सचर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल, अगला सवाल देखो यहाँ पे आपको दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन मिला हुआ है। देखो आपका अगला सवाल है कि 1905 में बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन थे? Who was the viceroy time of partition of Bengal in 1905? Lord Curzon, Mountbatten, William Bentinck, D में है नन ऑफ दी। चलिए जल्दी से जवाब देंगे और सबको बताएंगे। 1905 में बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन थे? इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? तो 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ तो वायसराय थे देखो लॉर्ड कर्जन, ठीक है। सही जवाब होगा ऑप्शन ए लॉर्ड कर्जन। चलिए जी नेक्स्ट सवाल देखेंगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो आपको क्या दिया गया है कि खेलो इंडिया, सवाल है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 की मेजबानी मध्य प्रदेश और किसने की? हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और गुजरात। जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है 2023, इसकी मेजबानी मध्य प्रदेश और किसके द्वारा की गई है? इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? चलिए जल्दी से आंसर करेंगे और सबको बताएंगे। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 की मेजबानी मध्य प्रदेश और किसने की? सही आंसर क्या है? जल्दी से सभी लोग एक एक बार क्लास को लाइक करेंगे, सभी लोगों को क्लास को, सेशन को शेयर कर लेना है। और जिन्होंने भी अभी तक भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सभी जो है देखो चैनल को सब्सक्राइब करके, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट कर लेंगे। चलिए जी, दिया हुआ है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी किसने की? मध्य प्रदेश और तो ये की है दिल्ली ने, मध्य प्रदेश और दिल्ली ने। ऑप्शन सी सही जवाब है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल देखो आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि क्या क्वेश्चन मिला हुआ है। देखो यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन है कि काजिंद अभ्यास 2023 किस किस देश के बीच में हुई है। जो काजिंद अभ्यास 2023 है ये किसके किसके बीच हुआ है? तो याद रखिएगा जो काजिंद अभ्यास 2023 है यह देखो आपका हुआ है भारत एंड कजाकिस्तान के बीच में, ठीक है। क्या हो गया सही जवाब? तो भारत एंड कजाकिस्तान। चलो अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या है आपका कि अनुच्छेद 21 में किस प्रकार की स्वतंत्रता का वर्णन है? What type of freedom is described in article 21? सही जवाब क्या होगा? चलिए जल्दी से सबको को जवाब देना और बताना है। अनुच्छेद 21 में किस प्रकार की स्वतंत्रता का वर्णन है? तो जो अनुच्छेद 21 है इसमें देखो प्राण की स्वतंत्रता है, मतलब कि जीने की स्वतंत्रता है, लाइफ जीने की, ठीक है, जीने की स्वतंत्रता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखो आपका कि बौद्ध धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? सही जवाब क्या होगा? बौद्ध धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा होता है? इस सवाल का सही आंसर क्या है? चलिए जल्दी से आप जवाब देनी है और सबको यहाँ पर बतानी है।
बौद्ध धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? देखो आज बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ काफी ज्यादा सवाल पूछा गया है। चलिए जल्दी से सब लोग को जवाब देना और बताना है। तो बौद्ध धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है, पढ़ाया हुआ सवाल है ये आपका, तो याद रखेंगे त्रिपिटक है। ठीक है, बौद्ध ग्रंथ का जो पवित्र, बौद्ध धर्म का जो पवित्र ग्रंथ है यह देखो त्रिपिटक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला सवाल है यहाँ पे देखो ये दिया हुआ है कि आर्य समाज की स्थापना किसने की? Who founded Arya Samaj? Raja Ram Mohan Roy, Vivekananda, Dayanand Saraswati या फिर सुभाष चंद्र बोस। आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई है? आर्य समाज का संस्थापक कौन है? चलो जल्दी से जवाब दोगे और सबको बताओगे। आर्य समाज की स्थापना किसने की? आर्य समाज का संस्थापक कौन है? आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो जो आर्य समाज है इसकी स्थापना देखो की है दयानंद सरस्वती ने। सही जवाब होगा ऑप्शन सी दयानंद सरस्वती। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। दस नंबर सवाल है यहाँ पर देखो आपका, यह पूछा गया है कि तेलंगाना में समता की प्रतिमा किसकी है? Whose statue of equality is in Telangana? Shri Ramanujacharya, Valmiki, A और बी दोनों, डी में है नन ऑफ these. Telangana में जो समता की प्रतिमा है यह किसकी है? तेलंगाना में जो समता की प्रतिमा है यह किसकी है? सही जवाब क्या होगा? जल्दी से आंसर करोगे और सबको बताओगे। तेलंगाना में समता की प्रतिमा किसकी है? तो तेलंगाना में जो समता की प्रतिमा है यह है देखो श्री रामानुजाचार्य की। सही जवाब होगा ऑप्शन ए श्री रामानुजाचार्य। चलिए अगला सवाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है। अगला सवाल मिला हुआ है कि रामसर सांख्य का सागर झील कहाँ स्थित है? Where is Sagar lake of Ramsar Sankhya? Madhya Pradesh, Arunachal Pradesh, Jharkhand या फिर बिहार। जो रामसर सांख्य का सागर झील है यह कहाँ पर स्थित है? जल्दी से जवाब देनी है और सबको यहाँ पर बताना है। सही आंसर क्या होगा? जो रामसर सांख्य का सागर झील है यह कहाँ पे है? तो ध्यान में रखेंगे यह देखो आपका स्थित है एमपी में, यह देखो आपका स्थित है मध्य प्रदेश में। चलिए अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल देखो यहाँ पे मिला हुआ है आपको, यह क्वेश्चन है यहाँ पे कि एक कोशिकीय जीव होते हैं, आर सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म, कोशिका है, उत्तक है, अमीबा है, डी में है नन ऑफ these. पढ़ाया हुआ सवाल है ये, जल्दी से सबको जवाब दीजिएगा और बताइएगा। निम्न में से जो है एक कोशिकीय जीव कौन से होते हैं? निम्न में से जो है एक कोशिकीय जीव कौन से हैं? चलो जल्दी से जवाब देंगे और सभी लोग बताएंगे यहाँ पर। निम्न में से जो है एक कोशिकीय जीवों के रूप में किसे जाना जाता है? तो एक कोशिकीय जीव याद रखिएगा अमीबा है। ठीक है, सही जवाब होगा ऑप्शन सी। चलो जितना भी सी किए बिल्कुल सही किए हैं। अगला सवाल दिया हुआ है, देखो क्या क्वेश्चन मिला है आपको यहाँ पे कि लोहे पर जंग लगना, आयरन रस्टिंग, कहने का मतलब है कि लोहे पर जंग लगना कौन सा परिवर्तन है? मैंने बोला है कि रासायनिक और भौतिक परिवर्तन लगातार आ रहा है तो आएगा ही आएगा। देखो कंटिन्यू देखने को मिल रहा है कल से, तो इसीलिए सबको ये वाला पढ़ के जाइएगा।
लोहे पर जंग लगना, आयरन रस्टिंग, यह जो है आपकी कौन सा प्रक्रिया है, कौन सा परिवर्तन है? तो याद रखिएगा ये केमिकल चेंज है, यह जो है देखो रासायनिक परिवर्तन है। सही जवाब होगा ऑप्शन ए, रासायनिक परिवर्तन। चलिए अगला सवाल यहाँ पर देखो दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या मिला है कि मोहिनी अट्टम किस राज्य का नृत्य है? Mohiniyattam is the dance of which state? Mumbai, Kolkata, Goa या फिर केरल। जो मोहिनी अट्टम है यह किस राज्य का लोक नृत्य है? जो मोहिनी अट्टम है यह किस राज्य के लोक नृत्य के रूप में जाना जाता है? चलो जल्दी से जवाब करोगे और सबको बताओगे मोहिनी अट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है। तो जो मोहिनी अट्टम है यह देखिए आपका लोक नृत्य। चलो ऑप्शन दिए हुए हैं आपके सामने, जल्दी से सब लोग का जवाब आना चाहिए। क्या आंसर आ रहा है? ऑप्शन डी केरल। बहुत बढ़िया, डी वालों का जवाब सही है। ऑप्शन डी केरल जो है देखो आपका सही आंसर है। चलिए अगला सवाल मिला हुआ है कि ध्वनि किसमें गति नहीं कर सकती है? What can't sound through? वायु में, निर्वात में, पानी में या फिर मिट्टी में ध्वनि किसमें गति नहीं कर सकती है? सही जवाब क्या होगा? जल्दी से आंसर करना और बताना है। ध्वनि किसमें गति नहीं कर सकती है? सही जवाब क्या है? तो देखो ध्वनि जो है ये गति नहीं कर सकती है निर्वात में, ठीक है। और ध्वनि अगर पूछे सबसे तेज किसमें चलती है, तो ध्वनि देखो सबसे तेज चलती है स्टील में, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, ध्वनि किसमें गति नहीं कर सकते? निर्वात में। और ध्वनि सबसे तेज किसमें चलती है? स्टील में चलती है। और यही अगर यहाँ पर आपसे पूछ दिया जाए कि प्रकाश सबसे तेज किसमें चलता है, तो प्रकाश का सबसे तेज याद रखिएगा यह प्रकाश जो है सबसे तेज चलता है देखो निर्वात में, वैक्यूम में, जिसमें ध्वनि नहीं चल सकता है उसमें जस्ट उल्टा प्रकाश सबसे तेज चलता है निर्वात में, वैक्यूम में, ठीक है। और प्रकाश सबसे धीमा चलता है कांच में, कांच में प्रकाश गति नहीं कर पाता अच्छे से, ठीक है। चलिए अगला सवाल है यहाँ पे देखो ये आपको दिया हुआ है, कल भी ये वाला सवाल आया था, अभी भी आपसे पूछा गया है। चलिए जल्दी से सबको जवाब देंगे और बताएंगे। सभी लोग जल्दी से क्लास को लाइक करिए, जिन्होंने भी अभी तक लाइक नहीं किया है सारे लोगों को क्लास को, सेशन को जल्दी से शेयर कर देना है अपने सभी दोस्तों तक। और जिन्होंने भी अभी तक भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से सभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए। इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है, यह जो है यहाँ पे देखो पूछा गया है। अम्ल पाया जाता है लगातार आ रहा है, कल तीनों का तीनों शिफ्ट में आया था, आज भी तीनों का तीनों शिफ्ट में पूछा गया है। तो सभी लोगों को जल्दी से जवाब देना और बताना है इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो इमली में देखो आपका टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। सही जवाब होगा ऑप्शन डी। चलिए अगला सवाल यहाँ पे देखो आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या मिला है कि निम्न में से किसमें से उष्मा आसानी से नहीं गुजर सकती है? In which of the following heat can not be passes easily. निम्न में से क्या है जिसमें से देखो उष्मा आसानी से नहीं गुजर सकती है? सही जवाब क्या होगा? चलिए बिल्कुल जल्दी से सबको जवाब दीजिएगा और बताइएगा इस सवाल का सही आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का जो है सही जवाब क्या होगा? निम्न में से किसमें जो है उष्मा आसानी से गति नहीं कर सकता है? सही आंसर क्या है? तो निम्न में से जिसमें देखो उष्मा आसानी से गति नहीं कर सकता है, ये है ऊन, ये है देखो वूल, ठीक है। ऑप्शन ए सही जवाब है, बहुत बढ़िया। चलिए तो आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अब आपसे मिलेंगे सीधे शाम सात बजे, आज की शाम सात बजे क्लास में, तो सभी को जरूर जुड़ना है। आज शाम सात बजे जो है देखो हम लोग शिफ्ट वन, ठीक है, उसके बाद शिफ्ट टू और शिफ्ट थ्री, तीनों शिफ्ट में पूछे हुए सारे सवालों को करेंगे। जो भी सवाल रह गए हैं, जो और बच्चे नहीं बता पाए उन सभी सवालों को भी हम लोग शिफ्ट वन टू थ्री तीनों शिफ्ट मिलाकर शाम सात बजे करेंगे सौ प्लस सवाल। तो सभी लोगों को शाम सात बजे की शिफ्ट थ्री की, शाम सात बजे की क्लास में जरूर जुड़ना है। तो चलिए तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।